इस वीडियो में हम दिल्ली हाई कोर्ट के एक लेटेस्ट और लैंडमार्क जजमेंट के बारे में बात करेंगे और ये सवाल उठाता है कि SC/ST Act में जमानत कैसे मिलेगी और कब मिल सकती है। आज हम बात कर रहे हैं case X versus Delhi NCR case के बारे में और इस केस की सुनवाई जस्टिस नवीन चावला की बेंच कर रही थी। अपने इस ऐतिहासिक फैसले में दिल्ली हाई कोर्ट ने SC/ST Act से रिलेटेड मामलों में प्रोसीजर पर बहुत ज़्यादा जोर दिया है और दिल्ली हाई कोर्ट का ये फैसला विक्टिम के राइट्स और कोर्ट की प्रोसीजर लाइबिलिटी की एक मिसाल कायम करता है, क्योंकि इस मामले में SC/ST Act 1989 के सेक्शन 14A क्लॉज 2 के तहत अपील की गई थी और इसमें सेशन कोर्ट के एक फैसले का विरोध किया गया था, क्योंकि सेशन कोर्ट ने आरोपी व्यक्ति को बेल दी दी थी बिना विक्टिम को इसकी जानकारी दिए। तो अक्यूज को बेल देने से पहले विक्टिम को इन्फॉर्म करना क्यों ज़रूरी है? इसका प्रोविज़न करता है SC/ST Act का सेक्शन 15A क्लॉज 3 और 5। ये प्रोविज़न करता है कि विक्टिम या फिर उसके डिपेंडेंट को बेल प्रोसीडिंग के अलावा किसी भी कोर्ट प्रोसीजर में कोर्ट के द्वारा जो भी कार्रवाई की जाएगी उस पर टाइमली इन्फॉर्म करना जरूरी होगा। यानी कि अगर अक्यूज व्यक्ति बेल के लिए अप्लाई करता है, बेल के लिए सुनवाई होती है या कोई भी कोर्ट का प्रोसीजर होता है तो उसमें विक्टिम का शामिल होना जरूरी होगा। और अगर विक्टिम को इन्फॉर्म किए बिना ही आरोपी व्यक्ति को बेल दे दी जाती है तो वो जमानत रद्द भी करी जा सकती है। तो इस केस में इसी बात पर ऑब्जेक्शन लिया गया था कि सेशन कोर्ट ने अक्यूज को बेल दे दी है बिना विक्टिम की जानकारी के, बिना विक्टिम को सुने। तो कोर्ट ने इस बात की इन्वेस्टिगेशन की और पाया कि जमानत से पहले विक्टिम को इन्फॉर्म नहीं किया गया था, ऐसे कोई भी सबूत डॉक्यूमेंट में नहीं मिले और ये विक्टिम के अधिकारों का उल्लंघन माना गया। तो इस वजह से हाई कोर्ट ने अक्यूज की बेल को रद्द कर दिया और मामले की गंभीरता को देखते हुए जस्टिस नवीन चावला ने डिपेंडेंट को स्पेशल कोर्ट के अगले ऑर्डर तक फिर से कस्टडी में लेने से 15 दिन की राहत दे दी। तो इस तरह से दोस्तों एससी और एसटी केसेस में जमानत लेने का जो प्रोसीजर होता है उसके बारे में सेक्शन 15A क्लॉज 3 और 5 में बताया गया है। जजमेंट की सारी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। होप कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।